D pharma स्टूडेंट के लिए Exit exam कब से होगा लागू, इसके रिलेटेड जितने भी डाउट हैं क्लियर करेंगे इस वीडियो में। Welcome back my YouTube channel, मेरा नाम है मयंक शर्मा और आप देख रहे हैं Talkwithmk. इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो D pharma का Exit exam है कब से लागू होगा, क्योंकि बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि मैंने D pharma कर लिया है, क्या मुझे भी ये Exit exam देना होगा, मैंने D pharma कर लिया है, पीसीआई में जो है रजिस्ट्रेशन करा दिया है, क्या मुझे भी ये एग्जाम देना होगा, मेरा D pharma अभी मार्च अप्रैल में एग्जाम होने वाले हैं, क्या मुझे भी ये Exit exam देना होगा। तो ये सारे डाउट जो है क्लियर करेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को देखिए अंत तक और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेशन फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। तो देखो एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं, जिन्होंने जो है as a pharmacist state pharmacy council में जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है पहले, यानी कि जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनको ये Exit exam नहीं देना होगा। तो किनको देना होगा ये Exit exam? दूसरी चीज, एक चीज और क्लियर कर देता हूं, जो 2022 के बाद D pharma सेकंड ईयर यानी कि D pharma के एग्जाम देने के बाद जो है पीसीआई में रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको तो उनके लिए तो ये कंपलसरी है। 2022 के बाद जितने भी जो है D pharma करने के बाद में पीसीआई में रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको ये एग्जाम देना होगा। तो देखो Exit exam के बारे में मैंने जो है पिछली वीडियो में बताया था, इन शॉर्ट इस वीडियो में भी बता देता हूं कि Exit exam क्या है। D pharma के बाद आपको एक एग्जाम देना होगा जो Exit exam है, उसके बाद ही आप एज ए फार्मासिस्ट जो है आप स्टेट फार्मेसी काउंसिलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। देखो इसका एग्जाम पैटर्न की बात करें तो मैंने बताया था इसमें जो है तीन पेपर आपके होने वाले हैं। सीक्यू क्वेश्चन आएंगे आपके ही सिलेबस के, जो आपने फार्मास्यूटिक्स, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, इकोलॉजी ये सारी चीजें पढ़ रखी हैं, इनसे इनमें से ही जो आपके एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे और मिनिमम जो है 50% मार्क्स आपको ऑब्टेन करने हैं और वन अटेम्प्ट में ही ये जो है पेपर आपको क्लियर करने पड़ेंगे। साल में दो बार आपके ये एग्जाम होने वाले, ये यह बात यहाँ पे खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं कि ये एग्जाम जो है किन स्टूडेंट के लिए लागू होता है, उसके लिए चलते हैं हम अपनी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो पीसीआई की पीसीआई ने गैजेट में मेंशन की है। तो देखो नोटिफिकेशन की बात करें तो नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा है they shall come into force from the date of their publication publication in the official gazette. इसका मतलब ये है कि जब ये जो है ऑफिशियल गैजेट पब्लिश हो जाएगा उसके बाद इसके अकॉर्डिंग ये जो है रूल्स जो है लागू होता है। यानी कि 24 फरवरी 2022 को ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीसीआई की तरफ से आई थी, तो इसके अकॉर्डिंग कहने का मतलब यह है कि 25 तारीख से यानी कि 25 फरवरी 2022 से ये जो है Exit exam लागू हो जाता है। यानी कि 25 फरवरी के बाद जो भी पीसीआई में रजिस्ट्रेशन करेंगे, जो भी पीसीआई में रजिस्ट्रेशन करेंगे उनके लिए जो है ये लागू हो जाता है। अब बात यहां आती है जिनका जो है D pharma हो गया और जिन्होंने जो है रजिस्ट्रेशन रह रहा था उन्होंने रजिस्ट्रेशन अब कराया, 24 के बाद कराया, 24 से पहले कर दिया, उनको Exit exam देना होगा या नहीं देना होगा। तो बात यहां पे आ रही, तो मैं क्लियर कर देता हूं यहां पे ये बात। देखो 24 फरवरी जैसे कि अभी पीछे एग्जाम हुए थे D pharma वाले स्टूडेंट के, तो वो क्या है कुछ टाइम जो है कुछ बच्चों ने जो है रजिस्ट्रेशन पीसीआई में कर दिया था, कुछ बच्चों ने पीसीआई में रजिस्ट्रेशन से रह गए थे। देखो ये रूल्स जो है पूरे बैच के लिए लागू हुआ, जैसे 20 21 या 21 22 पूरे बैच के लिए ये लागू होगा। 22 से तो लागू है, 21 और 22 के लिए अगर लागू होगा तो पूरे बैच के लिए लागू होगा, जो आपका पूरा बैच है, चाहे जिनका रजिस्ट्रेशन हो गया है या जिनका रजिस्ट्रेशन अभी रह गया है किसी भी कारण की वजह से, जिनका रजिस्ट्रेशन अभी रह गया है, जिनको डेट जो है उन्हें अब ऑनलाइन प्रोसेस हो गया है, तो जिनको डेट आने वाले टाइम में मिली उनके लिए ये मेरे हिसाब से जो है लागू नहीं होगा। अगर लागू होगा तो पूरे बैच के लिए लागू होगा, 2022 से तो लागू है ही, और लागू होगा तो पूरे बैच के लिए लागू होगा। I hope आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही होगी तो इस वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। ऐसे ही मोर इंटरेस्टिंग मोर इन्फॉर्मेशन।